नविश्कार BCN News के Doctors.com में मैं दिशाप सभी का स्वागत करती हूँ दुन्या वेल में कैंसर महमारी की तरह बढ़ती जानी है इसका पूरी तरह इलाज अभी भी विज्ञान के लिए रहसब बना हुआ है हाला कि यह भी का जा रहा है कि अगर इसका सही समय पर पता चल जाए तो लोगों की जान बचाई जा सकते है महलाओ की बात करें तो उनमें breast cancer बहुत ही आम cancer है World National Breast Cancer Foundation की एक report में पाया गया है कि लगबग हर दो मिनिट में एक महला breast cancer की शिकार हो रही है पिछने कुछ सालों में तीजी से बड़ी जाकरुपता के कारण कई महलाओ की जान इससे बचाई जागे है लेकिन अभी भी कुछ ऐसे हिस्से है जहां इसके बार में महलाओ और पुरशोप में जाकरुपता नहीं है और इसे लिए यूशुली हर साल अक्टोपर का जो महिना है उसे breast cancer awareness मन्त के रूप में देखा जाता है आज इसी विशे में चर्शा करने के लिए हमारे साथ हमारी स्टूडियो में मौझूद है डॉक्टर अरुंधती मराथी लोटे माम बहुत बहुत स्वागत है आपका इन्होंने breast cancer and endocrine surgery के चेतर में काम किया है साथ इन्होंने master's किया है general surgery में CMC Valor और Tata Memorial Hospital Mumbai Jersey Institute से इन्हें पढ़ाई की है बताते हैं कि breast surgical oncology इन्हें इनकी speciality रही है इन्हें का अदेश है कि हमारी महला को breast cancer और उसके क्योर के बारे में चांद का रीज़ए once again a very warm welcome to you ma'am I hope that you have kept in your mind whatever goal should be fulfilled by this interview session I guess we should not waste out the time and just start out with the session okay okay well कहीना कहीं breast cancer इस बारे में लोगों को पता ही नहीं रहता है मतलब क्या है breast cancer इससे संबंदित में चाहती हूँ कि आप मारी दर्शेकों को जानकारी देए तो cancer जब हम देखते है कोई भी cancer तो वो क्या होता है तो हमारे बोड़ी में जो normal cells होते है उसमें से कोई एक cell अपने आप ग्रो करने लगती है वो एक के दो cell होते है तीन cell होते है देरे वो ग्रो करके उसका एक टूमर बन जाता है जिसको बोड़ी फाइट नहीं कर सकती इसे कहते है cancer और जब यह हमारे ब्रेस्ट में होता है इसे कहते है breast cancer कहीं नगे जिस तरह के से मैंने भी में मेंशन किया कि जो रिपोर्ट साही है कि हर दो मिनिट में किसी लेडी को cancer हो है तो मैं जानना जाती हो कि भारत में ये जो breast cancer है उसका अभी रेट किस तरीके से रिपोर्ट किये जाते है तो काफी तेजी से बढ रहा है जैसे आपने कहा की लोगों में जावरुकता बढ रही है को जावर युद से बढ बढ रहा है तो कैस बढ रहा है तो अगर आप इंटरनाशनल प्लाटफों में देखे us उनाएट से में 8 माहिला को सब्वाप इस के बूरे जीवन में की सम्भावनओंग होती है यही जब आप इंडिया में लेखे तो इंडिया पीछे नहीं है 30 में से एक महिला को युझे इसेंड पूरे जीवन में कैंसर होने की सभहवना होती है और हर 2-4 मिनिट एक ब्रेस्ट कैंसर की कैस हमारे सामने आती है करेंग यह चाहिती है आपकोती जानी टो चाहिजा कि यहार जो जाना जाए मैं आपकोती है। रहते है कि एक लिए प्रेवेंट करने के लिए भी प्रेश हश्चेर्थ। तो जब प्रेस्ट कैंसर हम कहते है अलब करांण तो ईसके कारंठ अपर History एब करें चीजिता है js js्ो पते हुए आप ऐसे हम थोरीक करें सकते हैं तो तो ब्रेस्ट करख़ाँ सारी केस में एक्सराइस करना, तंबाकू का सेवन नहीं करना शराब का सेवन नहीं करना छेक करें। झाहिए शेरां थोरीकसे हैं जब करना हैस वاشकर दोफ करें नहीं, बर नहीं अगा है इस नहीं ते सब्सकार करें नहीं होती है जानना चाहँ विकेंड़ प догळ सब्सक्राइड में झाल के खान संग यह नहीं थीडिगरी है क्योंन खोभ टॉपल तो इसमें high fatty food, high calorie intake होता है, nutrition wise कम होने लगा है, वो एक रिस्क फैक्टर है, तो जैसे हम नॉर्मल अपना nutrition खाए, roti, sabzi, pulses, ये सब चीजे हमारे लिए बेनिफिशल है, पर अगर हम चीज जादा मातरा में खाए, बटर, ब्रेड, ये सब चीजे थोड़ी हानी कार रहे है कही न कही हमारा डाइट ब्रॉपर बालन्स रहना चाहिए, ये जो अब लोग ऑफिस वाली जो लाइस्टाइल जा रहे हैं डेस्क पे बैटरे डेस्क पे काम कर रहे हैं उसके वज़े से प्रोब्लम हो सकती है, तो एक्सराइस करना भी कही न कही जरूरी है अजिसरी कैसे आपने ये जो है प्रोटेक्टिव प्रेवेंटिव फैक्टर शायरम कह सकते और क्या प्रोटेक्टिव फैक्टर्स या प्रिवेंटिव फैक्टर्स रहे हैं वो जाना चाहते हैं तो कोई-कोई फैक्टर्स जिसे हम कहते हैं कि मौडिफायबिल रिस्क पैक् इतना लेट हमारे periods जाते है यानि हमारा मेंस्ट्रील साइकल का एक्सपोजर अपने पूरे जीवन में अगर जाद हो तो ब्रेस्ट कैंसर की रिस्क थोड़ी मातरा में बढ़ती है यह सब हमारे कंट्रोल में नहीं है तो जैसे मैंने कहा एक्सराइज करना तंबकु का सेवन करना लाक्टेशन तो प्रेगननसी के बाद जब बच्चे को दूद पिलाते है वो प्रोटेक्टिव है हमारे शरीर के लिए कम से कम 12-8 महना अगर आप अपने बच्चे को दूद पिलाए तो जो हॉर्मोन चेंज़ हमारे बॉड़ी में होते है वो अपने ब्रेस्ट के लि अज़े भी हमनी cancer से अलगए अलगए संबंद थो कैंसर थे अलगए तवाड़ी थे सम्मंदिन थो कैंसर थे अटाइट सेस्टो अज़े पर अजलिए प्रिस कैंसर का सेशन है हम माम के साहँ ज़े है हमारे तो एक पर एक स्वागध और धन्यवाद आपका अब इस यह जान सबमें नहीं, 2-3% केस्स होते हैं थो अगर आपके फैमीली में आपको पता है कि आपके माद को या आपके गांपरेंट्स को बुजूर्ग में किसी को कैंसर बैस्त कांसर हुआ है तो आपको और सकतर क्रेहने की जरूरत है कैना की जिस तरह के से जरूरी होता है कि हमारे साथ जो चीजे हो रही है वो हमें सल्प एक्जमाइन करनी पड़ती है तो इस केस में क्या यही चीज लागू होती है इस विशह में जाना चाहती हो सेल्फ ब्रेस्ट एक्जमेशन जैसे आपने कहा कि खुद को एक्जामिन करना जरूरी है और ब्रेस्ट चैंसर जब हम बोलते है तो यह बहुत इंपोर्टन है अर्ली डागनोसिस के लिए जितना जल्दी हमें इसका निदान हो उतना जल्दी उसका ट्रीटमेंट शुरू होत एर बेंदर ट्रीटमेंट तो यह जब होगि इसल्देश्ट इग्सामिनशन करना ज़रूरी है Bible वारी थो तो एस क्टें के बारे मी मौण ऑंतलों किस तरिकी में एक्स नॉर्मेल झर्वा जैसे होता है ट। आपके पही 2 हरा ब्रेस्ट का एक सीधुनिया आचcito है वह इसेальные हे ब्रेस्ट का ईसे होते हैं जो आपको चूके जाप पताना चले एक सेंटीमितर से कम वही मैमज्च के पकर जाते हैं और मैम्मोग्रफ यस के बाद साल में एक बार करना यह देखा गया है कि अगर किसी को ब्रस कैंसर होता है तो उने आज समझ में यह आते है कि वो किस तरीके का इस चुरुवाती स्टेज में वो अचली इंटिपा नहीं करते है कि कैसे हुआ है या पर क्या चीज़े है तो इसके लिए जो वर्निंग साइन्स ब्रस कैंसर के वो क् कि जब पीरेट आते है तो हम सबने एक्सप्रियंस किया होगा कि ब्रेस्ट थोड़ी हो जाती है बल्की होती है तो वो टाहिम ना करे पीरेट के चार-पश दिन बाद अपनी ब्रेस्ट महने में एक बार एक्जामिन करे और आपको क्या देखना चाहिए तो जैसे आपने कह दिख रही है या चूप के पता चल रही है यहां मैं एक कहना चाहूंगी कि गठान सिफ ब्रेस्ट में अगर हो तो उसे ब्रेस्ट कैंसर तो बिल्कुल कहते ही है पर अगर आपको ब्रेस्ट में गठान नहीं लग रही हो तो आपके बगल में भी आपको चेक करना जरूरी ह क्योंकि breast cancer पहले आपके बगल में spread होता है अगर यहां है और यहां चोटा है और अपको फील नहीं हो रहा है तो चांस है कि उसकी गठान बगल में भी spread हुई हो तो वह आपके पकड में आ सकती है दूसरी चीज़ है कि आपके skin changes तो आपकी skin लाल होना या जैसे orange peel appearance हम कहते हैं संत्रे के चिलके जैसी आपकी skin change होती है या उस पे दाने दाने आ आ जाते है यह कुछ वार्निंग साइन्स है निपल में से पानी आना ब्लैक कलर का पानी या खून आना जो पहले नहीं आरा था जो abnormal है तो यह सब चीज़ अगर आपको लगे तो आप तुरन दॉक्टर को संपट करिया अच्छी यह बहुत सारे महिलाओ को अगर गठान हो पर उसमें कोई दर्द नहीं है कोई तकलीफ नहीं है तो दॉक्टर के पास नहीं जाते है पर मैं कहना चाहूंग कि 99% breast cancers painless होते हैं आपको दर्द नहीं होता है सिर्फ 1% केसे से जहां आपको दिल चाहती में गठान हो और आपको दर्द हो तो इसलिए अगर पैनलेस है तो more to worry about अ कही नहीं यह देखा गए कि फीमेल्स में जो है वो ब्रेस कैंसर रहता है तो यह बहुत अपने बहुत अच् अच्छा जब बोलते हैं ब्रेस्ट कैंसर तो महीला को सतर करें आपको बिल्कुल पर मेल्स में भी होता है 1% of breast cancers are found in males तो मैं जानती हूं सब सोचेंगे कि अर्ये मेल्स में ब्रेस्ट होती नहीं है तो कैसे पर GLAN्ड्स होते हैं फीमेल्स में इस देवलक्त देवलप होते हैं तो यू गेट देवलप होता है तो यू get the shape of the breast बत्षपः मैल्स में ग्लन्ड होते हैं जिसमें था। भॉन सिंग पार्ण इसे ही की संगाना है और वर्निंग साइंस है। रासक कणिः पढना ये करिक विर ठान पर कलर चेंच हो जाना एक्षिस też कवा। बेस बारे में? 4 stages होते हiken कोई भी cancer में 4 stages होते है तो breast cancer में जब हम झालेम is stage 1 तो cancer आपके breast में होता है stage 2 में cancer जैसे में पहले کہा कि बगल में भी spread हो सकता है stage 3 जिसमें cancer breast में ही बहुच जगे is spread out लुखें पुरी breast involve हो जाए या skin दाने दाने आ जाए जिसे हम Medical Terminology में Locally Advanced Breast Cancer केते हैं, it is locally present Stage 4 is a systemic disease, जिसे ब्रेस्ट के पूरी शरीर में cancer spread हो जाता है तो लिवर में जा सकता है, हड़ी में जा सकता है, आपके लंग्स में जा सकता है, ब्रेर में जा सकता है इसे हम कहते हैं Stage 4 Breast Cancer Okay, कही ना कही यह जो process है, किस तरीके से breast cancer अगर किसी को detect है, तो किस तरीके से Medication दिया जाता है, किस तरीके से prescription किया जाता है, इस बारे में जानना चाहते है Breast Cancer की treatment, तीन चीज़ों से होती है, in fact, अभी 4 है, एक तो अपना surgery होता है Second is chemotherapy, radiation therapy and, अभी recent advances में, targeted therapy होता है Okay So, जब आपको breast cancer detect होता है, earlier the detection, better the cure हम बोलते है इसलिए आपको अवेर रहना जरूरी है, तो जब आपको अवेर रहना जरूरी है So, जब आपको जाते है और आपको अपका stage of cancer पता चलता है चाहीं कर चाहीं प्लान सलिए, फ़र्टी उसकी प्लानमा सफेथ Alगी 항상 के में अज़ च जया है कि आपको प्लान साली है How one can be to Do Camasшь लिक ःचाहाugu Walak… And a situations The Time when the Mar Archers android could, it be Twr. ribs Cancer is a patient So the team hands up as a dal's is not even the clinical anisEM We might go outside So you are from the HCG Cancer Hospital मैं आपसे जानना चाहती है किस सरीके से हैं है किस सरीके से हैं है अपको पूरी निकालने की जरूरत नहीं है और अर्ली स्टेज में आते हैं और किमो थेरेपी रेडियेशन सब रिसेंट एडवांस की नजर रखते हुए होता है मैं अगर नापपूर अपने शहर में आपने शहर थे लोगों लगता है कि यहां पर ट्रीटम्ट पॉसिबल नहीं है उज़ें पर लूजार रखते हैं तो ही ट्रीटमें होगागा यह जितनी भी डेक्नीक्स है जो बहार अगर इवलेबल है वहार अगर जिसे हैं इतन नहीं कwydd्ञ यह अगय जाते हैं कि फुर preserve दन्योंप मेर इस बार होगा होता है इसके बाल क्या भूरी होता है कि प्रेस्ट को रिमूब करना जाहिए इस हमेरी छाहिए इस बारे मेरे जाहिश्यित लडरी है so there is no way out to surgery अभी हम कौनसी सर्जिरी करे वो आपके breast cancer के stage पे डिपेंड होता है पर इतने हमारे recent advances आये है कि अभी आपको पूरी breast निकालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जहां पे tumor है जहां पे गठान है हम उतनी ही निकाल सकते हैं अगर आपकी गठान बहुत बढ़ी है और अगर पिर भी breast बचाना चाहते हैं तो हम कीमो थेरेपी देके वो गठान चोटी कर सकते हैं और फिर सिफ गठान कोपरेशन भी कर सकते हैं पर एक चीज मैं कहना चाहूंगी कि जब आप ब्रेस्ट पूरी नहीं निकालते और सिफ गठान कोपरेशन करते हैं आपको radiation लेना कंपलस कि अगर ब्रस कांसर एक बार हो गया तो उसके बाद डार उनकी कुराबल चीज है नहीं मतलब लोगों मैं अगर कांसर का डिटेक्शन हो गया तो वह हमीद शोड़ देते कि इसके बाद कुछ होने से रहा मैं आजसे जानना चाहते हैं कि क्या ब्रस कांसर क्यूरी है कर दो देफिनिटली क्योर है स्टेज फोर में हम कांसर कंट्रोल कर सकते हैं अपका जो स्टैंडर अव लिविंग है जो लाइफ और अजो लाइफ अगे होगा वह इंपरूव कर सकते हैं कि अपहा थे इसलिए हम अवेरर्नेस प्रोग्राम करते हैं कि जितना जल्दी आपको क पता चले जितना जल्दी आप टीटमेंट चालो करें उतना आपका क्योर रेत बढ़ता है कई अगाई ये भी थीज है कि लोग्स हमारे जिस तरीके के रहते हैं यूशली जो इनर्वेर्स रहते हैं वो जो फीमेल्स के या फिर मेल्स के भी हम कहले है वो अच्छी होने चाहिए तो किस तरीके से क्लोथ और ब्रेस्ट कैंसर का रिलेशन है उसके जानना चाहिए ये एक मित है सोसाइटी में कि अगर आप बहुत ताइट इनर्वेर पहने या आप इनर्वेर पहने तो उससे आपको कैंसर हो सकता है इन फाक्त इस बेनिफिशल कैंसर के माध्यम से नहीं कहां गी और अगर आप प्र फिटिंग का इनर्वेर पहने तो आपके ब्रेस्ट को एक सपोर्ट होता है तो जो आपको बहुत सारे महिलाओ को पैन होता है तो वो उसका एक का रण एपका ब्रेस्ट का वेट तो आप अ प्रेगनेंशी भी कुछ अगर प्रॉपर चीजे नहीं हुई तो उसके वजे से भी दिकत हो सकती है जब ब्रेस्ट फीडिंग की बात आती है तब इसके बारे में आपसे जानना चाहती है तो प्रेगनेंशी में यह अप अलग ट्मिनोलोजी है जिसे हम कहते हैं P.A.B.C, Pregnancy Associated Breast Cancer पर इसका ब्रेस्ट फीडिंग से रिलेशिन नहीं है जैसे मैंने शुरुवात में में ब्रेस्ट कांसर में लाक्टेशन इस प्रोटेक्टिव तो जब ही आप प्रेगनेंट होते हैं आप बच्चे को डिलिवर करते हैं तो उसको स्टन पान करना बहुत जरूरी है 12-18 महना अगर आप रेगुलरी स्टन पान करेंगे तो आपके उपर उसका प्रोटेक्टिव एफेक्टा है जितने भी दर्शक है हमारे और अगर उनमें किसी को कैंसर हुआ है या फिर उनको प्रेंटिव मेंजर्स बताने है तो आप उनके लिए एक मैसिज क्या देए present, breast cancer जैसे आपने कहा था कि लोगों को लगता है की breast cancer हो गया तो अभी death होगी इससे बाहर नहीं निकल पाएंगे इसलिए की मेलाई in cancer का निदान होने के भार doctor के पास जाते नहीं पर मैं कहना चाहूंगी कि breast cancer is not a death sentence ये ये curable है इसका treatment 6-8 मेहplainा चलता सबसर्जरी, कीमोथरेपी, रेडियेशन मिला के पर एक बार आप टीटमेंट पूरी तरह से फॉल करें आप इसमें से बच सकते हैं प्रिवेंशन के लिए एक्सरसाइज करें दुम्रपान ना करें तंबाकु का सेवन ना करें शराब का सेवन ना करें और सेल्फ ब्रेस्ट एक्सराइशन करें क्योंकि इसी से आपको पता चलेगा कि आप में अगर कोई तकलीफ है कोई वार्निंग साइंस अगर आपको लगते हैं तो दॉक्टर के पास और गग जाना है और आगे आई एक इसके बात करेंगे जितने जाद आप करेंगे जितने करेंगे जागरुकता बढ़ाना क्योंकि महिलाई जो ब्रस चैंसर के अगे आती है अभी भी हमारी सुसाइटी में ब्रस एक ऐसी चीज है जिसके बारे में कोई बात करने के लिए और अगर उसे जोड़ी समस्या हो तो और ही शर्मा जाती है या बताना पसंद ने करेंगे यह जरूरी है कि इस चीज को लेके जागरुकता बढ़ाई जाए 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 अगर कोई सिम्टम्स आपको दिखते है तो जितने भी होस्पिटल्स है या जितने भी डॉक्तर से उनसे एक पार कंसल्टेशन कला दिया जाए और वो यूजली सही जो राय होती है वही देते ह पार के रुट है वही जो तरह कि यह पती है झिने जूज से यह जी प्रिस्टर से बढ़ा है जितने उर्क्त गर यह जिए सर्षिक प्रिश अग्स अधोरी ज़ह कि करी हो प्रेस केते नहीं ऑए च्शुनेयव दिए वो आज के सेशन में हमने जाना और आज हमारे साथ थी Dr. Arundhati Ji HCG Cancer Hospital से थेंक यू सो मच आपने आपका कीमती समय हमें दिया और कही ना कही बहुत जो जाहगुरुप्ता है वो आपके तुरू हुई है